Hello students, welcome to my class. Today we'll do the new topic that is the characteristics of a good fuel. यानी कि एक अच्छे फ्यूल की क्या क्या विशेषताएं होती हैं। ठीक है, फर्स्ट है it should be cheap and easily available. ये सस्ता होना चाहिए, चीप का मीनिंग सस्ता, और ईजिली अवेलेबल और सभी जगह ये अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है, मिल जाना चाहिए। It should have the high calorific value. इसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो हाई होनी चाहिए, मीन्स जो है ये बर्न करने पर ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करे। It should neither burn too fast, ना ही बहुत जल्दी जले, ठीक है, एकदम से जल जाए, एकदम से बर्न हो जाए, ठीक है, नो टू स्लो, ना ही इतना स्लो हो, ठीक है। तो इसकी जो रेट है मॉडरेट होनी चाहिए, इसका इग्निशन टेम्परेचर जो है मॉडरेट होना चाहिए, ठीक है, मीन्स जो बर्न करे, ठीक है, लेकिन बहुत एकदम से भी नहीं और इतनी धीरे भी नहीं कि काफ़ी टाइम लगा दे। The fuel on combustion should not produce a soot और हार्मफुल गैस और एनी अदर रेजिड्यू। फ्यूल ऐसा होना चाहिए कि वो बर्न करने पर कोई सूट प्रोड्यूस ना करे। सूट मीन्स क्या, तो मैंने पहले ही बताया आपको, ब्लैक फ्यूम्स जो उड़ते हैं ना बर्न करने पर किसी चीज़ के, वो होते हैं, ठीक है, वो नहीं होने चाहिए। इससे हार्मफुल गैसेज, ज़्यादा हार्मफुल गैसेज जो है प्रोड्यूस ना हो, और कोई भी रेजिड्यू, ठीक है, रेजिड्यू क्या होता है, पीछे जो बच जाता है, ठीक है, मटीरियल बर्न होने के बाद वो ज़्यादा ना बचे इससे। The fuel should be safe to handle, इसको हैंडल करना ईजी हो, स्टोर करना ईजी हो, और एक जगह से दूसरी जगह कैरी करना यानी कि ट्रांसपोर्ट करना भी ईजी होना चाहिए, ठीक है। तो हम गुड फ्यूल की जो गुड फ्यूल है उसकी हम चॉइस इस तरीके से करते हैं, ठीक है, इन करेक्टरिस्टिक्स की हेल्प से करते हैं। नेक्स्ट है burning of fuels generate harmful products. कोई भी फ्यूल बर्न करते हो तो वो हार्मफुल प्रोडक्ट्स जो है जनरेट करते हैं, ठीक है, प्रोड्यूस करते हैं। On burning fuels like coal, wood, petroleum etcetera, अगर आप इन फ्यूल्स को बर्न करते हो तो क्या होता है, क्या रिलीज होता है, carbon particles, unburn carbon particles जो हैं वो इन्वायरमेंट में रिलीज होते हैं, जो इन्वायरमेंट को पोल्यूट करते हैं, और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो है ह्यूमन के लिए रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो है फेस करनी पड़ती है उनको, ठीक है, लाइक आस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट है, देखो कोई भी ऐसे फ्यूल्स बनाने के लिए जैसे कोल है, ठीक है, जब पेट्रोलियम है तो उसके लिए वुड यूज़ होती है, तो वुड is procured, procured का मीनिंग क्या होता है, प्राप्त करना, ट्रीज से मिलती है, और इसके लिए हमें ट्रीज कट करने पड़ते हैं, ठीक है, जिससे जो है इन्वायरमेंट का जो बैलेंस है वो भी ख़राब हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट टॉपिक देखिए बेटा, इसी का पॉइंट है incomplete combustion of liquid fuels. अगर जो है फ्यूल्स लिक्विड जो दिए हुए हैं पेट्रोल, केरोसिन एंड डीजल, इनकी कंबशन कंप्लीट नहीं होती, ठीक है, ये बर्न कम्प्लीटली नहीं होते, तो काफ़ी poisonous gases like carbon monoxide gases जो है प्रोड्यूस करते हैं और साथ में सूट प्रोड्यूस होता है। You have already learn that the complete combustion of the most fuels release carbon dioxide, water and heat energy.
कार्बन डाइऑक्साइड देखो, अगर कोई भी फ्यूल उसकी कंप्लीट कंबशन होती है, इनकम्प्लीट कंबशन हो तो भी हार्मफुल, बहुत हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस होती हैं, और अगर कंप्लीट कंबशन हो तो क्या होता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती है, ठीक है। हमारे जो इन्वायरमेंट है उसको, एटमॉस्फेयर को वार्म करती है, जिसकी वजह से जो है ग्लेशियर्स काफ़ी मेल्ट हो रहे हैं और जो सी लेवल है वो इंक्रीज़ हो जाता है, जिससे फ्लड्स आने का खतरा बढ़ा रहता है, ठीक है। कौन से एरियाज़ में? कोस्टल एरियाज़ में, ठीक है। जो भी नदियों वाले एरियाज़ होते हैं, ठीक है, उनमें इसका जो फ्लड्स का खतरा है बना रहता है। किसकी वजह से? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। Fuels like coal and diesel have sulphur. Coal और डीजल जैसे जो फ्यूल्स हैं उनमें काफ़ी मात्रा में सल्फर होता है। सल्फर एक बहुत बड़ी इम्प्योरिटी है जो कि ऑक्सीजन से मिलकर सल्फर डाइऑक्साइड बना देता है, जो काफ़ी पॉइजनस गैस है, ठीक है। Petrol engine upon in complete combustion of petrol form oxides of nitrogen. Petrol की अगर कंबशन कंप्लीट नहीं होती तो वो भी नाइट्रोजन से, से मिलकर नाइट्रोजन ऑक्साइड्स बनाते हैं, ठीक है, जो जो कि एटमॉस्फेयर को क्या करते हैं, पोल्यूट करते हैं, ठीक है। इसलिए सीएनजी जो गैस है इसको काफ़ी जो है कंप्रेस नेचुरल गैस भी जिसको कहते हैं हम, ठीक है, इसको इम्प्रूव्ड फॉर्म में माना गया है, काफ़ी बेटर फ्यूल है ये, और ये बर्न करने पर किसी तरीके का रेजिड्यू नहीं छोड़ता और ना ही कोई हार्मफुल गैसेज प्रोड्यूस करता है। इसके साथ साथ इसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो काफ़ी हाई है, ठीक है, यानी कि बर्न करने पर काफ़ी हीट प्रोड्यूस करता है और इसका इग्निशन टेम्परेचर भी लो है, ठीक है, एकदम से ये बर्न नहीं होता, ठीक है। तो सीएनजी जो है एक साफ़ सुथरा फ्यूल है, ठीक है, जिसको लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये थी गुड फ्यूल की करेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। और जो कोई भी फ्यूल है तो बर्न होने पर वो कैसी गैसेस प्रोड्यूस करता है, ठीक है, कैसे हमारे लिए हार्मफुल है वो हमने पढ़ा है, ठीक है। उसके बाद है प्रिंसिपल्स ऑफ एक्सटिंग्विशिंग फायर, ठीक है। एक्सटिंग्विशिंग फायर का मीनिंग होता है कि आग को बुझाने के लिए कौन कौन से सिद्धांत होते हैं। तो देखो हमने तीन कंडीशन पढ़ी थी, किसी भी चीज़ को अगर कंबशन करना है, हमने बर्न करना है तो तीन चीज़ें ज़रूरी होती है। एक तो फ्यूल होना चाहिए, ठीक है, एक कंबशन के लिए जो सपोर्टर है यानी कि ऑक्सीजन होना चाहिए, एक इग्निशन टेम्परेचर जो है फ्यूल का वो जल मतलब कि काफ़ी हाई होना चाहिए, तो ही जो है कोई भी फायर हो सकती है, कोई भी कंबशन हो सकती है। तो अगर इनको रिमूव कर देंगे तो क्या है, हम फायर को ईजिली एक्सटिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें वो कंबस्टिबल सब्सटेंस वहाँ से हटा देना चाहिए उस साइड से जहाँ पर आग लगी हुई है। Removing all the combustible substance from the site of the fire. Second, cutting off the supply of the spot of combustion. Spot of combustion क्या है? ऑक्सीजन, तो उसकी सप्लाई को कट ऑफ कर देना चाहिए। अब कैसे कट ऑफ करोगे? देखो अगर किसी आ, किसी ह्यूमन बींग्स को, ठीक है, आ, जो है फायर कैच करती है, ठीक है, तो हम उसको उसके ऊपर ब्लैंकेट देते हैं, ठीक है। ब्लैंकेट क्यों देते हैं? ब्लैंकेट से ऑक्सीजन की सप्लाई कट हो जाती है, जिससे जो है आग ज़्यादा नहीं फैलती। जैसे इसकी एग्जांपल देखें कि कोई भी चीज़ जो है बर्न कर रही है तो हम क्या करते हैं, उस पर अगर रेत डाल दें, सैंड डाल दें, ठीक है, जब वाटर डाल दें तो वो एकदम से आग बुझ जाती है, ठीक है। किसकी वजह से? क्योंकि ऑक्सीजन से जो है कट ऑफ सप्लाई हो जाती है, जिसकी वजह से जो है आग अपने आप बुझ जाती है। Third one is a burning down the temperature of the burning substances below their ignition temperature. जो भी इग्निशन टेम्परेचर उसको लो करना, ठीक है। लो किसकी वजह से होता है? वही हम जो वाटर डालेंगे, ठीक है, जो सैंड डालेंगे, उससे क्या हो जाएगा, टेम्परेचर लो हो जाएगा, ठीक है, जिससे वो कोई भी चीज़ है जो बर्निंग जल्दी जल्दी नहीं हो सकेगी। तो इन तीनों प्रिंसिपल्स को अगर हम जो है अपनाएँगे तो क्या होगा, जो फायर है ईजिली एक्सटिंग्विश हो जाएगी, ठीक है। और फायर एक्सटिंग्विश करने के लिए कौन-कौन से एक्सटिंग्विशर ज़रूरी हैं? वाटर ज़रूरी है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है, सैंड हो सकता है। तो वाटर कैसे ज़रूरी है? ऐसे सब्सटेंस जैसे कि लाइक पेपर और वुड, अगर उनको फायर जो है कैच कर ले, ठीक है, कि वो फायर गिरफ्त में आ जाएँ, तो क्या होता है कि वाटर से वो ईजिली जो है बर्निंग स्टॉप हो जाती है, कंबशन स्टॉप हो जाती है, ठीक है, और फायर एक्सटिंग्विश हो जाती है, ठीक है, वाटर से। लेकिन वाटर कहाँ नहीं अप्लाई करना चाहिए? कोई भी चीज़ अगर ऑयल की वजह से बर्न हो रही है, पेट्रोलियम की वजह से बर्न हो रही है, ठीक है, या फिर कोई इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जो है वहाँ पर फायर हुई है, तो वहाँ पर हम वाटर यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। अब ऑयल और पेट्रोल में हम जो है आग लगने से वाटर क्यों नहीं यूज़ करते? क्योंकि जो वाटर है इनसे हैवी होता है और वो इनके नीचे बिलो चले जाता है, डाउन चले जाता है, और ऑयल पेट्रोलियम ऊपर ही रह जाती हैं और वो ऑक्सीजन में कंटेक्ट में ही होते हैं, जिससे जो है बर्निंग स्टॉप नहीं होती। दूसरा, अगर कहीं पर भी इलेक्ट्रिसिटी की वजह से फायर हुई है, ठीक है, तो वहाँ पर भी हम वाटर यूज़ नहीं करते, क्योंकि water is a good conductor of electricity, तो ये जो है इलेक्ट्रिसिटी को और कंडक्ट करने लग जाता है, जिससे जो है शॉर्ट सर्किट और ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम अगर ये वाटर नहीं यूज़ कर सकते इन चीज़ों में आग बुझाने के लिए, तो हम क्या यूज़ करेंगे? That is a carbon dioxide, ठीक है। आपने अक्सर स्कूलों में, हॉस्पिटल्स में, या कोई भी बड़ी बिल्डिंग हो, वहाँ पर आपने ये सिलेंडर देखे होंगे बेटा। तो इन सिलेंडर्स में क्या होता है, लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड की जो प्रेजेंस में कोई भी बर्निंग जो है वो नहीं हो पाती, स्टॉप कर जाती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ऑक्सीजन की सप्लाई को कट कर देती है, जिससे जो है बर्निंग आगे नहीं हो सकती, ठीक है। तो for fire caused by the burning of the inflammable liquids, inflammable जो लिक्विड जल्दी आग पकड़ लेते हैं, like petroleum, oil, carbon dioxide is the best fire extinguisher. तो उनके लिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है बेस्ट फायर एक्सटिंग्विशर है, ठीक है, यानी कि आग बुझाने वाला यंत्र है। Carbon dioxide being heavier than oxygen, oxygen से ये हैवी होती है। Covers a combustible substance like a blanket, कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस है जिसको जो बर्न हो रहा है उसको जो है एक ब्लैंकेट से, ब्लैंकेट की तरह कवर कर लेती है, ठीक है, और ऑक्सीजन के कंटेक्ट को कट ऑफ कर देती है, जिससे फायर को कंट्रोल किया जा सकता है।
ठीक है बेटा। Carbon dioxide is stored in the liquid form at high pressure in the cylinders. Carbon dioxide एक गैस है, लेकिन उसको जो है लिक्विड फॉर्म में हाई प्रेशर्स की हेल्प से जो है सिलेंडर में फिल किया जाता है। When released at the site of the fire, जहाँ पर भी आग लगी है अगर इसको रिलीज करते हैं हम, ठीक है, इस गैस को छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को सिलेंडर से, it comes out in the vapours form, तो एक वेपर फॉर्म में, एक गैसेस फॉर्म में ये बाहर आती है। Expand enormously in the volume and cools down, ठीक है, और ये एक्सपेंड हो जाती है, फैल जाती है वॉल्यूम में और क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है। Therefore it is not only cuts off the oxygen supply around the fire but also bring down the temperature. सिर्फ ऑक्सीजन की सप्लाई को कट नहीं करती, ये टेम्परेचर को भी डाउन कर देती है। ठीक है, जब दोनों कंडीशंस नहीं हो पाती, ना ही इग्निशन टेम्परेचर अटेन कर पाता है सब्सटेंस, ना ही ऑक्सीजन की सप्लाई मिल रही है, तो जो बर्निंग है, जो फायर है, अपने आप ही कंट्रोल में हो जाती है। ठीक है, अब ये देखिए कि कार्बन डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड के सोर्सेज कौन-कौन से हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सोडियम बाइकार्बोनेट और पोटेशियम बाइकार्बोनेट से जो है यूज, अ, प्रोड्यूस की जाती है। कैसे की जाती है देखो बेटा, सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला क्या है, N A H C O three. ठीक है, N A means sodium, H का मीन्स आ गया बाई, यहाँ पर बाई, सी ओ थ्री का होता है कार्बोनेट, तो ये बन गया सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, अगर सोडियम बाइकार्बोनेट को लेकर हम हीट करें, ठीक है, तो वहाँ से जो बाई है वो निकल जाता है, यानी कि एच जो है रिमूव हो जाता है, ओनली क्या बच जाता है, सोडियम, एन ए तो है ना सोडियम, और सी ओ थ्री भी है, यानी कि कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट बच, बच जाता है और एच जो है वहाँ से हट जाता है। ठीक है, अगर देखो बेटा यहाँ पर एन ए का एक मॉलिक्यूल लिया गया था ना, यहाँ पर देखो, यहाँ पर कुछ नहीं है यहाँ पर लिखा हुआ, लेकिन यहाँ पर एन ए टू लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि जब एच यहाँ से रिमूव हो गया तो एन ए के कितने मॉलिक्यूल हो गए, टू हो गए। बैलेंस करने के लिए इक्वल तो रखना पड़ेगा। ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट्स को हीट करके सोडियम कार्बोनेट मिलता है, प्लस और कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं, वाटर प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड का ये एक अच्छा सोर्स है जहाँ से हम कार्बन डाइऑक्साइड ले सकते हैं। एक आ गया पोटेशियम, के जो है पोटेशियम का सिंबल है, एच बाई का हो गया, बाइकार्बोनेट हो गया, सी ओ थ्री कार्बोनेट, तो ये बन गया पोटेशियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, जब इसको हीट किया जाता है यहाँ से भी जो एच है रिमूव हो जाता है, ये आपका रह जाता है ओनली पोटेशियम कार्बोनेट। जब ओनली पोटेशियम कार्बोनेट रहेगा बेटा तो के के जो मॉलिक्यूल्स है वो टू कर दोगे आप यहाँ पर, ठीक है, प्लस वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद जो आगे टू लगी हुई है ये सिर्फ बैलेंस करने के लिए है। यहाँ एन ए टू होता है फार्मूला सोडियम कार्बोनेट का, एन ए टू आ जाता है, तो इसको टू बैलेंस करने के लिए यहाँ पर हमने टू लगा दिया, इसको भी ऐसे यहाँ पर टू लगा दिया। ठीक है, when dry and powder form of these chemicals are released in the good amount near the fire, अगर फायर वाली जगह पर हम इसकी पाउडर और ड्राई फॉर्म जो है इन केमिकल्स की डाल दें तो जो ही दे हीट्स अप, वो गर्म होते हैं और क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड को इसको रिलीज करते हैं, जिससे जो फायर है ईजिली एक्सटिंग्विश हो जाती है। ठीक है, इसके साथ बेटा आपका जो चैप्टर है जो वो कंप्लीट हो चुका है। मैं आपके इसको क्वेश्चन आंसर जो है ब्रीफली और जो डिटेल है वो सेंड कर दूंगी, तो आप इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेना। ठीक है बेटा, thank you.